अगर आप एक law student हो और मैं आपसे बोलू कि आपको जो पूरी दुनिया की top law firm के साथ में internship करने का मौका मिल रहा है तो क्या आप apply करोगे तो इसी बात की वज़े से ही एक notification जारी करी गई है और ऐसी एक company है LLP है एक law firm है जो पूरी world की top 10 की list में आती है तो आपको उसके अंद आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कौन से कौन से law students जो apply कर सकते हैं और किस law background के अंदर आपको काम करना पड़ेगा यह सारी details अगर आपको जानी है तो वीडियो शुरू से लिकेंट तक जरूर देखेगा मेरे ना मैं आयूश आप देख रहे है smart and legal guidance वीडियो ज्यादा मैं आगे बढ़ाने से पहले आपको एक update देना चाहूँ कि Saturday 24th of April 2021 को हमारी मेरी एक unacademy पे class है जो constitution हमारा topic है free of cost आपको मैं constitution के topics पढ़ाता रहूँगा और अभी मैं और भी lectures ले चुका हूँ लेकिन 24th of April 2021 को जो हमारी एक class होगी सुभा 9 बजे description box के अंदर आपको link provide हो जाएगा एक सुभा 9 बजे class होगी 9 से 10 एक रात को 9 से 10 class होगी उसके अंदर में fundamental rights जो है हमारे constitution के अंदर जो mention करे हुए है और जो हमारे fundamental rights होते हैं वो कहां से आए हैं किस वज़े से आज हमारे भारत के अंदर ये impose करे गए ते fundamental rights को क्योंकि कहीं भी आप job के interviews में जाओग तो इसी वज़े से आपको अगर अपने आपको strong करना है free of course आपको कोई फायदे की चीज मिल रही है तो आप ज़रूर grab करिएगा तो हमारी जो unacademy पर class होगी Saturday को 24th of April 2021 को सुभा 9 से 10 हो एक class होगी रात को 9 से 10 एक class होगी दोनों classes का link आपको description box के अंदर मिल जाएगा और unlock code होगा class का SLG10 जब आप type करोगे तो आपके लिए class open हो जाएगी आप free of course पूरी की पूरी class लीजिएगा और अपने सारे doubts पूछेएगा बिलकुल live class चलेगी और सारा discussion live करेंगे unacademy पर तो जो हमारा वीडियो को topic है अब हम जो बात कर रहे थे इसके इंदर Clifford के बारे में Clifford, Chance एक LLP है, multinational एक पूरे world के अंदर top 10 law firm के एक list के अंदर आती है, अब इसके अंदर आपको एक law student होने के नाते, internship करने का कर मौका मिल जाता है तो आपका वैसी एक resume का जो base होता है वो बहुत अच्छा आपका बन जाएगा, आप कहीं पर भी दूसरी जगा पर job के लिए apply करोगे, तो सबसे पहले वो बंदों को देखते हैं कि अच्छा जो बंदा LLP करके आया है, तो चलो वो fresher होगा, लेकिन fresher होने के नाते, अगर जो वो law period के अंदर था, जब उसने law कर रहा था, तो वहीं पर कहीं ना कई तो उसने internship करी होगी, तो कहां कहां पर उसने internship करी ह तो यह सारी के सारी बाते जो हैं ध्यान में रखी जाती है, एक जो आपका interviewer होता है न, वो आपके अंदर यही चीज़े no down करता है कि चलो भई, fresher हो है, चलो ठीक है, लेकिन इसने law के days के अंदर अपनी कहीं ना के internship करी है, नहीं करी है, यह बात ध्यान में रखनी पड़े वो law students है, कोई भी year के, first year से लेके, fifth year तक, पांस सल वाली law में, first year से लेके, third year तक, तीन सल वाली law के अंदर, तीन सल वाली law के अंदर, वो कोई भी बन्दा apply कर सकता है, यह entirely पूरी की पूरी online internship होगी, virtual internship किस के उपर होगी, इसका पीछे एक topic क्या है, climate change, climate change के उपर यह internship कर कर सकते हैं, 5-6 गंटे तक आपको देने पड़ेंगे, पूरी internship के अंदर, और इसके अंदर बात बोली गईगी, आपको काम किस तिरी के उपकर करना होगा, किन-किन चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तो इसके अंदर सबसे पहली बात आपको research करनी पड़ेगी और अपने आपको perfect, आप बनाते रो, बनाते रो, research work के अंदर, बहुत काम आता है, और आगे चलके आपको बहुत benefit देगा, कहीं पी भी आप job करोगे, सबसे पहले बाता है, आपको पॉजिटिव साइट पे researching का ही और एक drafting का का काम देखा जाता है, इसके इंदर research work करनी तो उसके अंदर आपको report तयार करके इनको देनी पड़ेगी, अपने views बताने पड़ेगे, अपना research work बना कर तयार करके इनको दिखाना पड़ेगा, दूसरा बात आपको review भी करना पड़ेगा, comments भी करने पड़ेगे, जो भी इनके heads और टर्म्स के, जो ये company के अपने heads बन जाएंगी, लेकिन अभी एक basic बात ही है, आप एक law student हो, top 10 की जो world की list के अंदर आती है law firms, वहाँ पे आपको apply करने का मौका मिल रहा है, join करने का मौका मिल रहा है, तो आप बिल्कुल join होईएगा, तो इसके अंदर आपको कैसे join होना है, ये सारी information जो है, description box के अंदर आपक इसी अपनी internship join कर सोगोगे, तो आज की जो वीडियो मैंने आपको बताइए, पहली तो ये internship के बारे में बताइए, दूसरी एक और opportunity, free of cost, आपको जो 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 लिंक है, description का, unacademy का, free class का, वो आपको description box के अंदर provide हो जाएगा, साथी में, class को unlock करने का एक code लगता है, SLG10 जो पहली बार unacademy को join कर रहे होंगे, तो उनके लिए code लगाना पड़ेगा, आपकी class खुल जाएगे, आप free of cost देख सकते हैं, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो चैनल को subscribe जोरू करेगा, वीडियो को like जोरू करेगा, comment section में अपना doubt पूछ कर, किसी भी च टो जबत